नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप अपने आधार कार्ड को बिल्कुल सही तरीके से डाउनलोड करना चाहते हो तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे कैसे आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। तो बिल्कुल सही तरीके से आधार कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल को ओपन करना है और गूगल में आपको लिखकर सर्च करना है स्कीम फाइंड डॉट कॉम। इस तरह से यहाँ पर देखिए आपको गूगल में लिखकर सर्च कर लेना है स्कीम फाइंड डॉट कॉम। इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले नंबर पे वेबसाइट मिलेगी स्कीम फाइंड डॉट कॉम, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कीम फाइंड यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पर देखिए आपको थोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा आधार कार्ड डाउनलोड कैसे करें। अब आधार कार्ड चुटकियों में इस तरह से करें डाउनलोड। तो आपको आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको इस वाले हेडिंग पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आधार कार्ड के बारे में यहाँ पर आपको बहुत सारी यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। अगर आप इसे पढ़ना चाहते हैं तो आप इस जानकारी को यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आधार कार्ड को बिल्कुल सही तरीके से डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आधार कार्ड डाउनलोड, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्लिक here, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आपके सामने जो आधार कार्ड की डिटेल है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, आधार नंबर, इनरोलमेंट आईडी और वर्चुअल आईडी। आप अपने आधार कार्ड को किसके माध्यम से डाउनलोड करना चाहते हो आपको यहाँ पर उस ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना आधार कार्ड आधार नंबर से डाउनलोड करूंगा, तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अपना आधार नंबर डाल देना है, जो भी आधार नंबर है उसको यहाँ पर आप डाल दीजिए। आधार नंबर डालने के बाद इसके बाद यहाँ पर आपकी कैप्चा कोड मिलेगा, यहाँ पर आपका जो भी कैप्चा कोड है उस कैप्चा कोड को यहाँ पर आप डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं अपना कैप्चा कोड डाल देता हूँ, आपका जो भी कैप्चा कोड है उसको यहाँ पर आप डाल दीजिए। और कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिए आपके आधार कार्ड के साथ आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। अब यहाँ पर आप थोड़ा नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा इंटर ओटीपी। आपके मोबाइल पर जो भी ओटीपी आए उसको यहाँ पर आपको डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने ओटीपी को डाल दिया है। ओटीपी डालने से पहले यहाँ पर आपको ध्यान देना है। यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर एक हेडिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी, do you want a masked Aadhaar. तो बहुत से लोग इस पर क्लिक कर देते हैं, आपको देखिए इस पर क्लिक नहीं करना, ठीक है। अगर आप इस तरह से इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो आधार कार्ड डाउनलोड होगा उसमें जो आपके अंक होंगे वो हाइड हो जाएंगे। तो इस पर आपको क्लिक नहीं करना है, आपको इसे ऐसा ही छोड़ देना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना ओटीपी डाल देना है और ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो आधार कार्ड है वो यहाँ पर देखिए पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल है वो यहाँ पर ओपन हो चुकी है। चलिए यहाँ पर मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो ये देखिए जो हमारा आधार कार्ड है वो यहाँ पर पीडीएफ फाइल में डाउनलोड हो चुका है।
जैसे आपका आधार कार्ड यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है तो यहाँ पर आपको कंग्रेचुलेसन का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आधार कार्ड डाउनलोड होने के बाद आपकी आधार कार्ड की जो भी पीडीएफ फाइल है उसको आपको ओपन करना होगा। तो यहाँ पर आपको पीडीएफ फाइल पर क्लिक कर देना है। पीडीएफ फाइल पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आपसे एक पासवर्ड पूछा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको पासवर्ड क्या डालना है, आपका जो भी नाम है आपको अपने नाम के पहले के यहाँ पर चार लेटर कैपिटल लेटर में डाल देने हैं। जैसा कि हमारा नाम है राजेश कुमार, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे आर ए जे ई, ठीक है। इस तरह से आपको अपने नाम के यहाँ पर चार लेटर कैपिटल लेटर में डाल देने हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें जो लास्ट ईयर है उसको आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। तो हमारी लास्ट ईयर है उन्नीस सौ अट्ठानवे, तो यहाँ पर मैं उन्नीस सौ अट्ठानवे यहाँ पर फिल कर देता हूँ। इस तरह से यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना है और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। और जैसा आप सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपके आधार कार्ड की यहाँ पर पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा आधार कार्ड यहाँ पर ओपन हो चुका है। अगर आप इसे प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ से देखिए आप इसे डायरेक्ट यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं अगर आपके पास प्रिंटर है। अगर आपके पास प्रिंटर नहीं है तो आप किसी भी जन सेवा केंद्र पे जाके इसको यहाँ से कट करवा के अपने आधार कार्ड को प्रिंट करवा सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने आधार कार्ड को बहुत ही आसान तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको आधार कार्ड डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।